हेलो चिल्ड्रन, हमारे आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे एक डिवाइस के बारे में जिसे कहा जाता है ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर एक ऐसा डिवाइस है जो वोल्टेज को बढ़ाने या कम करने के काम में आता है और ट्रांसफार्मर काम करता है प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की मदद से। तो ट्रांसफार्मर एक ऐसा डिवाइस है जो वोल्टेज को बढ़ाने या कम करने के काम में आता है और ये काम करता है प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे। तो ट्रांसफार्मर डिवाइस है, ये एक यंत्र है, आप इसे खरीद सकते हो मार्केट में। पचास रुपये, सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, ढाई सौ रुपये में छोटे ट्रांसफार्मर आते हैं और बड़े ट्रांसफार्मर्स बहुत महंगे भी हो सकते हैं, एक लाख, डेढ़ लाख, पाँच लाख, दस लाख। तो ट्रांसफार्मर के साइज़ के ऊपर उसका कॉस्ट डिपेंड करता है। छोटे ट्रांसफार्मर सस्ते मिलते हैं और बड़ा ट्रांसफार्मर ऑफकोर्स महंगा ही मिलेगा। ये वोल्टेज को कम भी कर सकता है, ज़्यादा भी कर सकता है। आपने इनपुट में वोल्टेज दिया टेन, आउटपुट में आपको ट्वेंटी भी मिल सकता है। तो वोल्टेज को इसने बढ़ा के भी दिया। उल्टा भी हो सकता है, इनपुट में ट्वेंटी दो, आउटपुट में टेन दे सकता है। तो वोल्टेज आपको बढ़ा के या कम करके मिल जाएगा। लेकिन ये वोल्टेज बढ़ाता और कम किस प्रिंसिपल से करता है? प्रिंसिपल ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। वो हम देखेंगे कैसे। और हाँ चिल्ड्रन, ट्रांसफार्मर हमेशा एसी वोल्टेज या एसी करंट के लिए काम करता है। ट्रांसफार्मर को एसी करंट या एसी वोल्टेज के लिए यूज किया जाता है, कभी भी डीसी के लिए यूज नहीं किया जाता। Not used for DC, यानी ये डीसी वोल्टेज को बढ़ा या कम नहीं कर सकता। इनपुट में 10 वोल्ट डीसी दिया, आउटपुट में जीरो मिलेगा। इनपुट में 50 वोल्ट डीसी दे दो, आउटपुट में जीरो वोल्ट मिलेगा। तो डीसी वोल्टेज अगर आप दोगे ट्रांसफार्मर को, तो ट्रांसफार्मर उसको बढ़ा के या कम करके आउटपुट में नहीं देगा, सीधा जीरो दे देगा। जबकि अगर इसको एसी वोल्टेज दिया तो आउटपुट में आपको एक बड़ा वोल्टेज या छोटा वोल्टेज मिल सकता है। अब ट्रांसफार्मर दो टाइप के होते हैं, स्टेप अप ट्रांसफार्मर और step down transformer. Step up transformer उसे कहते हैं जिसका आउटपुट वोल्टेज बड़ा हो इनपुट वोल्टेज से। मतलब आपने इनपुट में वोल्टेज दिया पांच वोल्ट और आउटपुट में वोल्टेज मिला पंद्रह वोल्ट, तो आपको वोल्टेज बढ़ा के मिला, तो इस ट्रांसफार्मर को कहेंगे स्टेप अप। दूसरा होता है step down transformer, step up का उल्टा। इनपुट में बड़ा वोल्टेज दोगे और आउटपुट में छोटा वोल्टेज मिलेगा तो उसे स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर कहेंगे। इनपुट में दिया दस वोल्ट, आउटपुट मिल रहा है दो वोल्ट, ये हो गया step down transformer. I hope it is clear step up और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर क्या होता है। अब चिल्ड्रन इसका कंस्ट्रक्शन देखते हैं। ये एक बेसिक कंस्ट्रक्शन है ट्रांसफार्मर का। हर एक ट्रांसफार्मर ऐसा हो जरूरी नहीं, इस शेप का हो जरूरी नहीं, पर ये एक बेसिक कंस्ट्रक्शन है।
तो हर ट्रांसफार्मर के पास एक प्राइमरी कॉइल होती है। प्राइमरी कॉइल एक कॉपर से बनी हुई कॉइल है। बस कॉपर को लेके उसको ऐसा गोल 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 घुमा दो, उसे प्राइमरी कॉइल कहेंगे। तो ये है प्राइमरी कॉइल और ये इंसुलेटेड होती है। फिर ये है सेकेंडरी कॉइल। तो हर ट्रांसफार्मर के पास एक प्राइमरी कॉइल होती है और एक सेकेंडरी कॉइल होती है। प्राइमरी कॉइल को इनपुट, ये आईपी लिखा है मतलब इनपुट, तो प्राइमरी कॉइल को इनपुट कॉइल भी कहा जाता है, सेकेंडरी कॉइल को आउटपुट कॉइल भी कहा जाता है। आउटपुट को ओपी लिखा हुआ है। So primary coil is input coil, secondary coil is output coil. तो यहाँ से हम इनपुट वोल्टेज देंगे और यहाँ से हमें आउटपुट वोल्टेज मिलेगा। ओके, और ये दोनों इंसुलेटेड होते हैं, यानी एक दूसरे के इलेक्ट्रिक कांटेक्ट में नहीं होते, एक दूसरे को ये टच नहीं कर रहे होते, एक दूसरे को ये इलेक्ट्रिकली भी कनेक्टेड नहीं है, they are insulated from each other. और यहाँ पे प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल को एक सॉफ्ट आयन के कोर के ऊपर लपेटा जाता है। ये आपको ये रेक्टेंगल टाइप दिख रहा है, ये आयन से बना हुआ है, सॉफ्ट आयन से। तो प्राइमरी और सेकेंडरी को सॉफ्ट आयन कोर के ऊपर इस तरह से लपेटा जाता है। तो यह प्राइमरी, इसे सॉफ्ट आयन कोर के ऊपर लपेटा है और सेकेंडरी को सॉफ्ट आयन कोर के ऊपर लपेटा है। तो यह है इसका जनरल कंस्ट्रक्शन। अब इसकी वर्किंग देखते हैं, किस तरह से यह काम करता है। तो चलो, इसका काम करने का तरीका यह है, इनपुट को एसी वोल्टेज दिया जाता है, input is given AC voltage या एसी करंट भी बोल सकते हो। एसी वोल्टेज दे रहे हो तो एसी करंट भी दे रहे हो, ऑफकोर्स Alternating current आप इसको दे रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस तरह का सिंबल बना देता हूँ। तो इनपुट पे आपने एसी वोल्टेज या एसी करंट दिया। अब चिल्ड्रन, क्योंकि ये करंट एसी है, अल्टरनेटिंग है, इस करंट की जो वैल्यू है वो चेंज होते जाएगी, करेक्ट। कभी ये करंट पॉजिटिव होगा, कभी नेगेटिव होगा। इस करंट की वैल्यू बढ़ेगी, जीरो होगी, कम होगी, फिर बढ़ेगी, फिर इस तरह से ये करंट वेरिएबल है। So this AC current is variable in nature. अब जब आप करंट प्राइमरी कॉइल में पास करोगे तो कॉइल अपना एक मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। The primary coil generates a magnetic field. तो इस प्राइमरी कॉइल ने एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट किया, ओके। अब क्योंकि करंट चेंज हो रहा है तो प्राइमरी कॉइल का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी चेंज होगा। भाई कॉइल का मैग्नेटिक फील्ड तो करंट पे डिपेंड कर रहा है, करंट चेंज होगा तो प्राइमरी कॉइल का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी चेंज होगा। Since the current is changing, magnetic field created by primary will change. तो प्राइमरी जो मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है वो मैग्नेटिक फील्ड भी चेंजिंग होगा। अब चिल्ड्रन सॉफ्ट आयरन कोर का क्या काम है अब आपको पता चलेगा। सॉफ्ट आयरन कोर ये आयरन से बना हुआ है, ऑफकोर्स लोखंड से बना हुआ है, लोहे से बना हुआ है। तो जो सॉफ्ट आयरन कोर है, आयरन को मैग्नेट बहुत पसंद है, आयरन को मैग्नेटिक फील्ड बहुत पसंद है। तो जितना भी मैग्नेटिक फील्ड प्राइमरी बनाएगा वो सारा मैग्नेटिक फील्ड कहां जाएगा? सॉफ्ट आयरन कोर के पास। तो प्राइमरी का magnetic field soft iron core अपने पूरे वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूट कर लेगा। ये देखो इस तरह से, ये जो मैं डॉट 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 बना रहा हूं ये मैग्नेटिक फील्ड है। ये मैग्नेटिक फील्ड किसने बनाया? प्राइमरी ने। लेकिन ये मैग्नेटिक फील्ड को कौन अट्रैक्ट कर रहा है, कौन अपने अंदर पूरा का पूरा इसको कौन एब्जॉर्ब कर रहा है? Soft iron core. तो मैग्नेटिक फील्ड कुछ इस तरीके से पूरे सॉफ्ट आयरन कोर में फैल जाएगा। तो अगला पॉइंट क्या है? Soft iron core will not allow this magnetic field to go to the surrounding. ये इस मैग्नेटिक फील्ड को यहां सराउंडिंग में जाने से नहीं देगा, ज-, जाने नहीं देगा, ये पूरा मैग्नेटिक फील्ड खुद के पास रख लेगा। यह है सॉफ्ट आयरन कोर का काम। तो सॉफ्ट आयरन कोर ने पूरा का पूरा मैग्नेटिक फील्ड खुद के पास रख लिया। अब चिल्ड्रन, इस, अब ये मैग्नेटिक फील्ड सेकेंडरी कॉइल को पास कर रहा है। This magnetic field now creates a flux through the secondary. और ये फ्लक्स कैसा है? मैग्नेटिक फ्लक्स है। तो अब एक बार फिर से यहां से हमने करंट डाला, करंट यहां से हमने पास किया तो एक मैग्नेटिक फील्ड बन गया। ये मैग्नेटिक फील्ड सेकेंडरी से भी पास हो रहा है, यानी ये मैग्नेटिक फील्ड सेकेंडरी को क्रॉस कर रहा है, ये सेकेंडरी में एक मैग्नेटिक फ्लक्स क्रिएट कर रहा है। तो ये magnetic flux is created in the secondary.
अब प्राइमरी का करंट चेंज है, प्राइमरी का करंट चेंज हो रहा है तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा। अगर मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा तो सेकेंडरी का जो फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स, वो भी चेंज होगा, क्योंकि मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होता है? Field into area. अब फील्ड तो चेंज होते जा रहा है। So the magnetic field now creates a flux through the secondary and this flux is variable, and this magnetic flux is variable, correct? तो मैग्नेटिक करंट, तो सॉरी वेरिएबल करंट था तो वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड बनाया प्राइमरी ने। अगर प्राइमरी का वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड है तो ये वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड सेकेंडरी का फ्लक्स वेरिएबल बना देगा। अब सेकेंडरी का मैग्नेटिक फ्लक्स वेरिएबल है तो हमें पता है बाय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन या by Faraday's law, therefore by Faraday's law, जब भी किसी कॉइल का मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है उस कॉइल में क्या इंड्यूस हो जाता है? बताओ, उस कॉइल में क्या इंड्यूस हो जाता है? करंट। तो जब भी किसी कॉइल का मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है तो उसमें एक ईएमएफ इंड्यूस होता है, करंट इंड्यूस हो जाता है। तो therefore by Faraday's law an EMF is induced in secondary. तो क्या वर्किंग है ट्रांसफार्मर का? यहां से हमने भेजा करंट, करंट वेरिएबल है, करंट वेरिएबल है तो प्राइमरी का मैग्नेटिक फील्ड वेरिएबल है, प्राइमरी का मैग्नेटिक फील्ड वेरिएबल है तो सेकेंडरी का मैग्नेटिक फ्लक्स वेरिएबल है। और जब भी मैग्नेटिक फ्लक्स वेरी करता है किसी भी कॉइल का तो ईएमएफ जनरेट हो जाता है, इसीलिए सेकेंडरी के पास एक ईएमएफ जनरेट हो गया। अब चिल्ड्रन अगर मैं यहाँ पे डीसी सप्लाई दे देता, यहाँ पे डीसी वोल्टेज देता, तो डीसी वोल्टेज देता तो करंट कांस्टेंट हो जाता, करंट कांस्टेंट हो जाता तो मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो जाता, मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट हो जाता तो सेकेंडरी का फ्लक्स कांस्टेंट हो जाता, और अगर फ्लक्स कांस्टेंट होता है तो कोई ईएमएफ जनरेट नहीं होता। तो अगर डीसी वोल्टेज देते तो यहाँ ईएमएफ जीरो होता, इसलिए डीसी वोल्टेज नहीं दिया जाता, एसी वोल्टेज दिया जाता है। तो चलो अभी अभी हमने देखा है ट्रांसफार्मर काम कैसे करता है। अब हम देखेंगे कि एग्जैक्टली प्राइमरी में कितना वोल्टेज और एग्जैक्टली सेकेंडरी में कितना वोल्टेज डेवलप होता है। तो चिल्ड्रन मान लेते हैं कि प्राइमरी में टोटल ये जो टर्न्स है वो एनपी है, NP is the number of turns in primary, और सेकेंडरी में जो टर्न्स है, एक टर्न दो टर्न, सेकेंडरी के जो टर्न्स है वो एनएस है। Let NS be the number of turns in secondary. तो अब हमें पता है कि अगर हम फैराडेज लॉ लगा दें तो the EMF of primary will become number of turns of primary into change of flux, change of magnetic flux of primary with respect to time. यही होता है ना, EMF equal to d phi by D T. EMF होता है d phi by D T, लेकिन एनपी नंबर ऑफ टर्न्स है तो इंटू एनपी भी करना पड़ेगा। तो this is the EMF of the primary. और अगर मैं ईएमएफ ऑफ द सेकेंडरी बोलूं, ईएमएफ ऑफ सेकेंडरी हो जाएगा number of turns of secondary upon change of magnetic flux of the secondary. तो EMF of primary is number of turns of primary into d phi by dt of primary. EMF of secondary is number of turns of secondary into d phi by d, uh, dt of the secondary. अब इसका रेशियो ले लेते हैं। Therefore EMF of primary upon EMF of secondary is flux of primary into NP upon change of flux with respect to time of secondary into number of turns of secondary. Now children, जो फ्लक्स प्राइमरी को क्रॉस कर रहा है वही फ्लक्स सेकेंडरी को भी क्रॉस कर रहा है। The flux of primary is also the flux of secondary. देखो, जो लाइंस यहां से निकल रहे हैं वही सेकेंडरी में जा रहे हैं, जो लाइंस यहां से निकल रहे हैं वही सेकेंडरी में जा रहे हैं। तो जो फ्लक्स ऑफ प्राइमरी और फ्लक्स ऑफ सेकेंडरी है वो कैंसिल हो जाएगा। Therefore EMF of primary upon EMF of secondary is the number of turns in primary upon number of turns in secondary. तो ये रिलेशन होता है ईएमएफ ऑफ प्राइमरी और ईएमएफ ऑफ सेकेंडरी के बीच में। यानी कि जो ईएमएफ है वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ टर्न्स पे। EMF of primary will depend on number of turns of primary, EMF of secondary will depend on number of turns of secondary. अब अगर मैं कहूं, if I say step up transformer, step up transformer में सेकेंडरी का वोल्टेज ज्यादा होता है, EMF of secondary is more than EMF of primary. अब ईएमएफ की अगर सेकेंडरी की अगर ईएमएफ बड़ी होगी तो सेकेंडरी के नंबर ऑफ टर्न्स भी बड़े होंगे। Therefore number of turns of secondary is greater than number of turns of primary. तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी में ज्यादा टर्न्स होते हैं और प्राइमरी में कम टर्न्स होते हैं। सिमिलरली स्टेप डाउन में क्या होगा? स्टेप डाउन में उल्टा हो जाएगा। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में प्राइमरी का वोल्टेज बड़ा होता है और सेकेंडरी का वोल्टेज छोटा होता है, तो प्राइमरी के टर्न्स बड़े होंगे और सेकेंडरी के टर्न्स छोटे होंगे। तो ये स्टेप अप और स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है। चिल्ड्रन, आपको ये याद रखना है, ट्रांसफार्मर के न्यूमेरिकल्स ज्यादातर इसी से बनेंगे। EMF of primary upon EMF of secondary is number of turns of primary upon number of turns of secondary. Step up transformer में सेकेंडरी के पास ज्यादा टर्न्स होंगे, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में प्राइमरी के पास ज्यादा टर्न्स होंगे।
अब कुछ बच्चों को लगता है कि ट्रांसफार्मर तो एक बहुत अच्छा डिवाइस है भाई, यहाँ पे प्राइमरी में 10 वोल्ट दो और सेकेंडरी से 20 वोल्ट लो, फ्री का वोल्टेज मिल गया। तो क्या ये पॉसिबल है? क्या आपको कोई भी चीज़ फ्री में मिलेगी? 10 वोल्ट का 20 वोल्ट फ्री में हो जाएगा? क्या law of conservation of energy violate हो गया? हमें फ्री का वोल्टेज मिल गया, एक्स्ट्रा वोल्टेज मिल गया। क्या law of conservation of energy violate हुआ? चिल्ड्रन आंसर है नहीं। Law of conservation of energy violate नहीं होता, फ्री का वोल्टेज नहीं मिलता। तो 10 वोल्ट का 20 वोल्ट हुआ कैसे? ये कहां से आया एक्स्ट्रा वोल्टेज? तो चिल्ड्रन बताता हूं इसका रीजन। देखो ट्रांसफार्मर का सिंबल कुछ ऐसा होता है, ये ट्रांसफार्मर का सिंबल हो गया, ये प्राइमरी और ये सेकेंडरी। तो यहां पे जो आपने वोल्टेज दिया उसका नाम रख दिया हमने ईएमएफ ऑफ प्राइमरी, और यहां जो वोल्टेज मिला ईएमएफ ऑफ सेकेंडरी। अब यहां पे कुछ तो करंट होगा, ये होगा करंट ऑफ प्राइमरी, और यहां जो करंट होगा ये होगा करंट ऑफ सेकेंडरी। तो चिल्ड्रन होता क्या है, दी पावर और the energy of primary and energy of secondary are same. For ideal transformer, मतलब अगर आपने एक अच्छा ट्रांसफार्मर बना लिया है, एक आइडियल ट्रांसफार्मर बना लिया है, तो एनर्जी ऑफ प्राइमरी और एनर्जी ऑफ सेकेंडरी सेम होगा। अगर एनर्जी सेम होगा तो पावर भी सेम होगा। Power of primary is equals to power of secondary. अब पावर क्या होता है? वोल्टेज इनटू करंट। तो EP into IP is IS into ES. Primary का करंट इंटू प्राइमरी का वोल्टेज is secondary का करंट इंटू सेकेंडरी का voltage. Therefore EMF of primary upon EMF of secondary is current of secondary upon current of primary. तो प्राइमरी के सामने सेकेंडरी का करंट, सेकेंडरी के वोल्टेज के सामने प्राइमरी का करंट, ये रेशो उल्टा बन रहा है। और इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं ना, ईएमएफ ऑफ प्राइमरी को number of turns of primary upon number of turns of secondary. तो देखो यहां पे क्या हो रहा है, अगर आप प्राइमरी का वोल्टेज बढ़ाओगे तो देखो ये इनवर्स प्रोपोर्शन है प्राइमरी का करंट, प्राइमरी का वोल्टेज बढ़ाओगे तो प्राइमरी का करंट कम हो जाएगा, सेकेंडरी का वोल्टेज बढ़ाओगे तो सेकेंडरी का करंट कम हो जाएगा।
यानी कि अगर आप यहाँ पे 10 वोल्ट दे रहे हो और सेकेंडरी में 20 वोल्ट मिल रहा है आपको, यानी वोल्टेज बढ़ा के मिल गया। वोल्टेज तो बढ़ा के मिल जाएगा, लेकिन जो सेकेंडरी का करंट है वो कम हो जाएगा। तो आप वोल्टेज तो बढ़ा रहे हो, पर करंट को कम कर रहे हो। तो अब आपको समझा फ्री में कुछ नहीं मिलेगा। अगर सेकेंडरी का वोल्टेज बढ़ाना है तो सेकेंडरी के करंट को कम करना पड़ेगा, यानी कि ओवरऑल पावर को सेम रखना पड़ेगा। तो इफ़ तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर में क्या होता है? स्टेप अप ट्रांसफार्मर में इन स्टेप अप ट्रांसफार्मर जो ईएमएफ है ईएमएफ ऑफ़ सेकेंडरी वो तो बड़ा होता है ईएमएफ ऑफ़ प्राइमरी से। ईएमएफ तो बढ़ जाता है, पर जो करंट होता है सेकेंडरी का, उसको कम होना पड़ता है। अगर एक चीज़ बढ़ाओगे तो दूसरी चीज़ को कम होना ही पड़ेगा, कहीं ना कहीं से सेक्रीफाइस तो करना ही पड़ेगा। और स्टेप डाउन में इसका उल्टा, अगर मैं स्टेप डाउन लिखूं तो ईएमएफ ऑफ़ सेकेंडरी छोटा होता है ईएमएफ ऑफ़ प्राइमरी से, तो करंट ऑफ़ सेकेंडरी बड़ा हो जाएगा करंट ऑफ़ प्राइमरी से। तो वोल्टेज तो आपको बढ़ा के मिल रहा है, पर करंट कम हो जाएगा, और अगर वोल्टेज कम हो जाएगा तो करंट बढ़ जाएगा। तो ऐसा नहीं कि आप एनर्जी को क्रिएट या डिस्ट्रॉय कर सकते हो। वोल्टेज बढ़ाओगे तो करंट कम करना पड़ेगा, करंट बढ़ाओगे वोल्टेज कम करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज तो करना ही पड़ता है। फ्री में तो कुछ नहीं मिलता मम्मी के प्यार के अलावा। तो चलो हमने अभी अभी ट्रांसफार्मर के बारे में कुछ बेसिक डिटेल्स सीखे। अब कुछ बच्चे बोलते हैं, सर फ़ायदा क्या हुआ, आप सेकेंडरी का वोल्टेज बढ़ा रहे हो तो करंट कम हो जाता है, तो ट्रांसफार्मर का यूज़ क्या है भाई, पावर तो वही रही, एनर्जी तो वही रही, तो फ़ायदा क्या हुआ? Let us see the advantage. तो चिल्ड्रन मान लेते हैं ये पावर स्टेशन है। पावर स्टेशन मतलब वो जगह जहां पे इलेक्ट्रिसिटी बनती है। तो this is power station. इस पावर स्टेशन के तुरंत बाद एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा होता है। क्यों ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा होता है? इस स्टेप अप ट्रांसफार्मर की वजह से जो वोल्टेज है बहुत हाई हो जाता है, तो आउटपुट में आपको वोल्टेज मिलेगा जो बहुत हाई है, लेकिन जो करंट मिलेगा वो काफी लो होगा। तो पावर स्टेशन के बाद एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर आता है। स्टेप अप ट्रांसफार्मर का जो वोल्टेज होता है हाई होता है और करंट लो। अब क्योंकि करंट लो है तो ये जो वायर है इसमें जो हीट जनरेट होगी उसका फॉर्मूला होता है I square R T, Joule's law of heating. क्योंकि आपने करंट को लो कर दिया तो हीट बहुत लो हो जाएगी।
यानी कि ये जो वायर है इसमें जबरदस्ती की हीट क्रिएट नहीं होगी, हीट बर्बाद नहीं होगी। आपने जो इलेक्ट्रिसिटी बनाई है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी क्रिएट की है, वो हीट के फॉर्म में डेसिपेट नहीं होगी। तो करंट को लो करके इसे आपके घर तक पहुंचाया जाता है। ओके, तो जब आप पावर स्टेशन से करंट को घर पे पहुंचाते हो तो इसे ट्रांसमिशन कहते हैं। तो ट्रांसमिशन क्या है? Transmission is sending the power, electrical energy from the power station to your home. तो जो ट्रांसमिशन के वक्त जो हीट जनरेट होती है, जो वेस्टेज होता है इलेक्ट्रिसिटी का, वो लो हो जाता है अगर आप स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा दो तो। और ये वोल्टेज बहुत हाई होता है। आपने कई बार देखा होगा, ऐसा एक ट्रांसफार्मर बना होता है और वहां पे लिखा होता है 22,000 वोल्ट, कॉशन 11,000 वोल्ट। तो जो वोल्टेज है काफी हाई होता है, 22,000 वोल्ट, 11,000 वोल्ट, इतना जबरदस्त। अब आपके घर में क्या आप 22,000 वोल्ट यूज करते हो? नहीं, आप तो 220 वोल्ट यूज करते हो। तो ये 22,000 वोल्ट को फिर से कन्वर्ट किया जाता है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा के। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा के जो वोल्टेज है उसे 220 वोल्ट किया जाता है और फिर इस वोल्टेज को आपके घर पे दिया जाता है। अब चलन एक और एडवांटेज है ट्रांसफार्मर का। मान लो कि ट्रांसमिशन में कुछ गड़बड़ हो गई, अचानक से बहुत ज्यादा करंट ट्रांसमिशन में फ्लो हुआ। अब यह है ट्रांसमिशन और किसी गलती के वजह से कुछ तो हो गया, कुछ गड़बड़ हो गई, क्या गड़बड़ हुई पता नहीं, पर कोई गड़बड़ हो गई और बहुत हाई करंट फ्लो होने लगा। ओके, फिर यह है स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। तो चिल्ड्रन, अगर ये हाई करंट फ्लो हो रहा है तो ये स्टेप, और फिर ये आपका घर है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर के बाद आपका घर आता है। तो अगर ये हाई करंट फ्लो हो रहा है तो ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर की प्राइमरी को उड़ा देगा, लेकिन प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में कोई इलेक्ट्रिक कॉन्टैक्ट नहीं है, चिपके हुए नहीं है दोनों, तो प्राइमरी तो उड़ जाएगा, सेकेंडरी नहीं उड़ेगा। और अगर सेकेंडरी नहीं उड़ेगा तो आपके घर में जो डिवाइस है वो सलामत रहेंगे। तो क्या फायदा हो गया इससे? आइसोलेशन हो गया। इलेक्ट्रिक पावर स्टेशन में अगर कुछ गड़बड़ होती है तो आपके घर के डिवाइस नहीं उड़ेंगे, और अगर आपके घर के डिवाइस में कुछ गड़बड़ होती है तो पावर स्टेशन नहीं उड़ेगा। अब सोचो, अगर ये ट्रांसफार्मर नहीं होता, यहां से यहां तक सीधा वायर डाल देते, आपके घर में कुछ लफड़ा हो गया तो आप तो पूरे के पूरे शहर के पावर स्टेशन को उड़ा देते, तो पूरा प्रॉब्लम हो जाता ना ये। So transformers also provide isolation between power station and your home. और ट्रांसफार्मर का एक और काम है, मोबाइल चार्ज करना, लैपटॉप चार्ज करना, जितनी भी चीजें आप चार्ज करते हो वो सब ट्रांसफार्मर की मदद से ही होता है। देखो कैसे, ये है आपके घर का 220 वोल्ट। इस 220 वोल्ट को दिया जाता है ट्रांसफार्मर के प्राइमरी को, और यहाँ होता है ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी। अगर आपने कभी मोबाइल की बैटरी देखी है तो उसमें कभी भी 220 वोल्ट नहीं लिखा होता। बैटरी हमेशा चलती है 10 वोल्ट 15 वोल्ट पे। तो पहले हमारे घर की जो प्राइमरी होती है 220 वोल्ट की, उसे सेकेंडरी की मदद से 20 वोल्ट के आसपास लाया जाता है। लगभग लगभग 20 वोल्ट के आसपास उस वोल्टेज को लाया जाता है। तो 220 वोल्ट की आपकी घर की सप्लाई है, ये आपके मोबाइल चार्जर के अंदर होता है। ये this is inside your mobile charger. तो inside your mobile charger there is a transformer, और ट्रांसफार्मर 220 वोल्ट को 20 वोल्ट के आसपास कन्वर्ट करता है। इसके आगे और भी सर्किट्स होती हैं, फिल्टर सर्किट होता है, रेक्टिफायर होता है। रेक्टिफायर और फिल्टर सर्किट्स के बारे में हम लोग सेमीकंडक्टर में पढ़ेंगे, और तब जाके आपके मोबाइल को हम चार्ज कर पाते हैं। तो हर वो चीज़ जहाँ पे चार्जिंग की ज़रूरत लगती है वहाँ पे ये ट्रांसफार्मर पक्का होता है। आजकल के जितने भी मॉडर्न इक्विपमेंट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स जो डीसी वोल्टेज पे चलते हैं, जैसे कि आजकल के नए ज़माने के टीवी, नए ज़माने के फ्रिज के डिस्प्ले, फ्रिज नहीं फ्रिज का डिस्प्ले, एसी का डिस्प्ले, वो जो डिस्प्ले होता है ना जिसपे नंबर्स वगैरह लिखे होते हैं, वहाँ पे ये ट्रांसफार्मर होता ही है। तो ट्रांसफार्मर हर उस जगह पे होता है जहाँ पे हमें वोल्टेज को ऊपर या नीचे करना है। अब चिल्ड्रन, हमने पढ़ा था आइडियल ट्रांसफार्मर। आइडियल ट्रांसफार्मर जो पावर प्राइमरी के पास होता है वही पावर सेकेंडरी के पास भी होता है, लेकिन दुनिया में कोई भी ट्रांसफार्मर आइडियल नहीं होता। प्राइमरी से सेकेंडरी पे जब पावर जाता है कुछ ना कुछ नुकसान ज़रूर होता है, और जो ट्रांसफार्मर है उसमें जो नुकसान होता है पावर का वो तीन टाइप का होता है, copper loss, hysteresis loss, eddy current loss. तो आप सब जानते हो कि ट्रांसफार्मर की ये जो कॉइल है ये बनेगी तो कॉपर से, जो कॉइल है ये कॉपर की बनी है। अब कॉपर की कॉइल का कुछ तो रेजिस्टेंस होगा। जब करंट इस कॉपर की कॉइल से पास होगा तो उस कॉइल का कुछ तो रेजिस्टेंस होगा, और उस वजह से ये कॉइल गर्म हो जाएगी और थोड़ी सी हीट डिसिपेट होगी। इस हीट को हम कहेंगे कॉपर लॉस। तो ये करंट जब कॉपर से पास होता है तो उसके कुछ तो रेजिस्टेंस की वजह से हीट एनर्जी रिलीज होती है, वो हीट एनर्जी को हम कॉपर लॉस में गिनते हैं। अब हिस्टेरिसिस लॉस क्या है? आप सब जानते हो कि प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में आता है एक आयन का कोर।
इस तरह का आयन का कोर आता है। जब प्राइमरी में करंट पास होता है तो एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है जो आयन कोर से पास होता है। अब ये जो आयन कोर से पास होने वाला मैग्नेटिक फील्ड है, ये आयन कोर को मैग्नेटाइज कर देगा, correct? This iron core will get magnetized. लेकिन ये करंट वेरिएबल है, ये करंट बढ़ेगा तो आयन कोर मैग्नेटाइज होगा, फिर जब प्राइमरी का करंट कम होगा तो ये आयन कोर डीमैग्नेटाइज होगा। तो आयन कोर बार बार magnetize demagnetize magnetize demagnetize magnetize demagnetize होता है। तो हमारी कुछ इलेक्ट्रिकल एनर्जी आयन कोर को मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज में वेस्ट हो जाती है। तो उस लॉस को हम कहते हैं hysteresis loss. Hysteresis loss is part of iron loss. इस आयन के पीस में होता है, इसीलिए हिस्टेरिसिस लॉस को आयन लॉस भी कहा जाता है। तो आयन लॉस का पार्ट है हिस्टेरिसिस लॉस। नेक्स्ट है एडी करंट्स। आप जानते ही हैं कि जब भी हम वोल्टेज को, सॉरी, जब भी हम मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हैं किसी भी शीट के थ्रू, तो एडी करंट्स फ्लो होने लगते हैं। तो इस आयन कोर में भी एडी करंट्स फ्लो होते हैं, और जब एडी करंट फ्लो होते हैं तो वो हीट के फॉर्म में एनर्जी को डेसिपेट करने लगते हैं। तो एडी करंट में भी काफ़ी लॉसेस होते हैं। तो कॉपर लॉस को तो आप कभी भी आ, कम नहीं कर सकते, कॉपर का रेजिस्टेंस है तो है। हिस्टेरिसिस लॉस को भी कम नहीं कर सकते, ये कोर मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज तो होगा, पर आप एडी करंट्स को कम कर सकते हो। Eddy currents can be reduced by using transformer having laminated core. अब ये लैमिनेटेड कोर क्या होता है? लैमिनेटेड कोर का मतलब होता है इस तरीके का ब्लॉक नहीं लेना है आपको आयरन कोर का, ऐसा लोहे का इस तरह का डब्बा नहीं लेना है, इसमें है ना बीच बीच में ऐसे कटाव होने चाहिए। तो मैं आपको दिखाता हूं लैमिनेटेड कोर दिखता कैसा है। ये है आयरन का कोर, और ये प्योर इस तरीके का डब्बा नहीं होना चाहिए। देखो ये प्योर डब्बा हो गया आयरन के कोर का। इसमें इस तरह के, के कटिंग्स बनाए जाते हैं, ग्रूव्स बनाए जाते हैं, इसे लैमिनेटेड कोर कहा जाता है। जो बीच बीच में आप कट देख रहे हो, ऐसे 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 जो कट देख रहे हो, इसे लैमिनेटेड कोर कहा जाता है। अगर ये लैमिनेट कर दिया जाए कोर को, तो जो एडी करंट के लॉस है वो कम हो जाते हैं। तो एडी करंट के लॉस को कम कैसे किया जाता है? कोर को लैमिनेट करके, इस तरह से लैमिनेट किया जाता है। ऐसा प्योर डब्बा नहीं बना देते हम, प्योर डब्बा नहीं बनाते। ऐसा लोहे का डब्बा बना दोगे तो एडी करंट लॉस बहुत बढ़ जाएगा। तो एडी करंट को प्रिवेंट करने के लिए हम लैमिनेटेड कोर का इस्तेमाल करते हैं। तो चलो ना, हम एक बात समझ चुके हैं कि कोई भी ट्रांसफार्मर 100% एफिशिएंट नहीं होता। प्राइमरी में जो करंट आता है, जो सॉरी प्राइमरी में जो पावर आता है वो पूरी तरह से सेकेंडरी के पास नहीं जाता, बीच में नुकसान हो जाता है इलेक्ट्रिकल पावर का। तो there is a thing called as efficiency, और एफिशिएंसी को हम इस सिंबल से डिनोट करते हैं, ईटा से। तो एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर होता है power of secondary upon power of primary, और अगर इसमें इंटू हंड्रेड कर दो तो परसेंटेज एफिशिएंसी हो जाएगा। तो what is efficiency? Power of secondary upon power of primary. तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। एफिशिएंसी क्या होता है? एफिशिएंसी होता है सेकेंडरी का पावर अपॉन प्राइमरी का पावर, और इसकी वैल्यू हमेशा वन से कम होती है। एफिशिएंसी पॉइंट नाइन हो सकता है, पॉइंट एट हो सकता है। पॉइंट नाइन मतलब ninety percent, ninety percent efficiency, point eight मतलब एटी परसेंट एफिशिएंसी। तो चलो अब कुछ न्यूमेरिकल देखते हैं ट्रांसफार्मर के, और काफी इजी न्यूमेरिकल होता है ट्रांसफार्मर के। ट्रांसफार्मर के न्यूमेरिकल मतलब बोनस मार्क्स हो जाएँगे, ऐसा समझ लो। तो एक ट्रांसफार्मर है, उसके प्राइमरी के पास 500 टर्न्स है, तो डायग्राम बना लेते हैं। एक ट्रांसफार्मर है, number of turns of primary 500 है, सेकेंडरी के पास 100 टर्न्स है, ठीक है भाई वो भी बना लेते हैं। Number of turns of secondary 100, voltage given to primary 100 volt, voltage of primary 100 volt. Find the voltage of secondary. बहुत ही easy question. Voltage of primary upon voltage of secondary is equals to number of turns of primary upon number of turns of secondary. बस इतना ही करना है। प्राइमरी का वोल्टेज है 100, सेकेंडरी का वोल्टेज नहीं पता, प्राइमरी के टर्न्स है 500, सेकेंडरी के टर्न्स है 100, तो मिल गया voltage of secondary. Therefore voltage of secondary is 100 divide by 5, 20 volt. तो सेकेंडरी पे 20 वोल्ट जाएगा। अब क्वेश्चन आगे भी है, अगर इनपुट पावर 5 वॉट है और ट्रांसफार्मर आइडियल है तो आउटपुट में करंट कितना होगा? हमें पता है power input is equals to power output.
क्यों? क्योंकि ट्रांसफार्मर कैसा है? आइडियल। क्वेश्चन में लिखा है ट्रांसफार्मर आइडियल है। तो इनपुट का पावर अगर पांच वॉट है तो आउटपुट का पावर भी पांच वॉट है, तो पावर ऑफ आउटपुट is पांच वॉट। अब आउटपुट का पावर क्या होगा? Current of output into voltage of output, current of secondary into voltage of secondary भी लिख सकते हो। तो five is equals to current of secondary into voltage of secondary तो मिल गया ट्वेंटी वोल्ट, तो करंट ऑफ सेकेंडरी भी मिल जाएगा। करंट ऑफ सेकेंडरी हो जाएगा five by twenty which is one by four ampere. तो काफी इजी क्वेश्चन होता है। वोल्टेज मिल गया, पावर दिया है, करंट भी मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चिल्ड्रन, प्राइमरी के पास पचास टर्न्स है, तो number of turns of primary fifty. Secondary के पास हंड्रेड टर्न्स है, number of turns of secondary hundred. Magnetic flux linked with primary, तो फ्लक्स ऑफ प्राइमरी दिया हुआ है phi naught plus four T. हमें सेकेंडरी का वोल्टेज पूछा है, तो चिल्ड्रन अगर प्राइमरी का फ्लक्स पता है तो मुझे प्राइमरी का वोल्टेज मिल जाएगा। Voltage of primary is given by number of turns of primary into d phi by D T. Therefore voltage of primary हो जाएगा नंबर ऑफ टर्न्स है फिफ्टी, इसको differentiate with respect to T करेंगे तो ये हो जाएगा phi naught, sorry phi naught को डिफरेंशिएट करेंगे तो जीरो हो जाएगा क्योंकि फाई नॉट कांस्टेंट है। फोर टी को डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टाइम तो फोर आएगा। तो प्राइमरी के पास दो सौ वोल्ट है। तो children, if the magnetic flux linked with primary is given by this much, यहाँ पे पर टर्न होना चाहिए, पर टर्न यानी हर टर्न के पास इतना फ्लक्स है। ओके, तो the voltage of primary is this, number of turns दिए हैं fifty, d phi by D T यानी कि इसको डिफरेंशिएट करूंगा तो आएगा फोर, तो प्राइमरी के पास दो सौ वोल्ट है। अब तो बहुत इजी क्वेश्चन हो गया। Voltage of primary upon voltage of secondary is number of turns of primary upon number of turns of secondary. Primary का वोल्टेज है दो सौ, सेकेंडरी का वोल्टेज पता नहीं, प्राइमरी के टर्न्स है पचास और सेकेंडरी के टर्न्स है सौ, वन जा टू जा, तो वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी हो जाएगा फोर हंड्रेड वोल्ट।
अब चिल्ड्रन अगर यहाँ पे पर टर्न वर्ड नहीं होता तो क्या होता? तब क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज हो जाता। देख लो, अगर पर टर्न वर्ड नहीं होता तो क्या होता? तो चिल्ड्रन वोल्टेज ऑफ प्राइमरी हो जाता d phi by D T, सिर्फ इतना ही रह जाता वोल्टेज ऑफ प्राइमरी। हमने यहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स क्यों मल्टीप्लाई किए? एक टर्न का इतना फ्लक्स है, टोटल एनपी टर्न्स है, इसलिए एनपी मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई किया। अगर पर टर्न नहीं होता यहाँ पे, सिर्फ टोटल फ्लक्स ऑफ प्राइमरी दे दिया जाता, टोटल फ्लक्स ऑफ प्राइमरी दे दिया है, तो ये टोटल फ्लक्स ऑफ प्राइमरी है, ये टर्न्स गिन के दे दिया है हमें, ऐसा समझना पड़ता। तो अगर पर टर्न वर्ड नहीं होता तो एनपी नहीं लिखते हम, सीधा d phi by D T कर देते। अब d phi by D T करोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे तो फोर आ जाएगा। तो number of turns of primary, sorry voltage of primary four आ जाता और वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी डबल हो जाता है इसके, एट वोल्ट। डबल क्यों होता है? इस रिलेशन की वजह से। इस रिलेशन की वजह से देखो ना, प्राइमरी में अगर दो सौ था तो सेकेंडरी में चार सौ हो गया, तो प्राइमरी में अगर चार है तो सेकेंडरी में आठ होता। अगर ये टोटल फ्लक्स होता, यानी कि पर टर्न नहीं लिखा होता, अगर ये टोटल फ्लक्स होता तो यहाँ पे वोल्टेज फोर होता और यहाँ पे वोल्टेज एट होता। क्योंकि पर टर्न लिखा है तो नंबर ऑफ टर्न से मल्टीप्लाई करना पड़ा हमें वोल्टेज ऑफ प्राइमरी निकालने के लिए। अगला क्वेश्चन चिल्ड्रन, प्राइमरी को कनेक्ट किया है डीसी से दस वोल्ट और करंट है एक milli ampere. Number of turns of primary upon number of turns of secondary दिया है। Voltage and current of secondary निकालो। वीडियो को पॉज करो और वोल्टेज और करंट ऑफ सेकेंडरी निकालो। चिल्ड्रन आंसर है जीरो। क्यों जीरो? कुछ लोगों ने तो कैलकुलेट करके आंसर भी निकाला होगा, नॉन जीरो आंसर निकाला होगा, पर इसका आंसर है जीरो। यहां देखो प्राइमरी को किससे कनेक्ट किया है, प्राइमरी को डीसी से कनेक्ट किया है। और आपको बताया था जब भी प्राइमरी को डीसी से कनेक्ट करोगे सेकेंडरी में कोई वोल्टेज कोई करंट नहीं मिलेगा। आंसर इज जीरो। अगला क्वेश्चन देखते हैं चिल्ड्रन, एक ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी है नाइन्टी परसेंट, तो लिख देते हैं भाई एफिशिएंसी नाइन्टी परसेंट है मतलब पॉइंट नाइन है, और ट्रांसफार्मर वर्क कर रहा है दो सौ वोल्ट पे। चिल्ड्रन ट्रांसफार्मर वर्क कर रहा है दो सौ वोल्ट पे, इसका मतलब जो प्राइमरी का वोल्टेज है वो दो सौ वोल्ट है और ट्रांसफार्मर का वर्किंग पावर है तीन हजार वॉट, यानी कि the power of primary is three thousand.
तो चलो, अगर मेरे पास एफिशिएंसी है, पावर ऑफ प्राइमरी है, तो मुझे पावर ऑफ सेकेंडरी मिल जाएगा। एफिशिएंसी होता है power of secondary upon power of primary. Efficiency का वैल्यू दिया है point nine, point nine is power of secondary upon power of primary है three thousand. Therefore power of secondary मिल गया two seven zero zero watt. तो सेकेंडरी का पावर हमें मिल गया। If the current in secondary is six ampere, तो करंट ऑफ सेकेंडरी दिया है सिक्स एम्पियर, तो वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी भी मिल जाएगा। पावर ऑफ सेकेंडरी पता है, करंट ऑफ सेकेंडरी पता है, तो पावर ऑफ सेकेंडरी को मैं क्या लिख सकता हूं? Power of secondary is voltage of secondary into current of secondary, और करंट ऑफ सेकेंडरी दिया है सिक्स एम्पियर, तो वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी हो जाएगा two seven zero zero divide by six. इसको अगर मैं, अ, सिक्स से कट करूं तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी और ये जीरो, फोर फिफ्टी वोल्ट हो जाएगा। तो वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी मिल गया। हमें करंट ऑफ प्राइमरी पूछा है, पावर ऑफ प्राइमरी पता है थ्री थाउजेंड, तो power of primary is current of primary into voltage of primary. Power of primary है थ्री थाउजेंड, करंट ऑफ प्राइमरी हमें पूछा है, वोल्टेज ऑफ प्राइमरी है दो सौ, तो करंट ऑफ प्राइमरी आ जाएगा पंद्रह ampere. Okay, it's an easy question, not a very difficult question. Current of primary पंद्रह एम्पियर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन चिल्ड्रन, एक ट्रांसफार्मर है, प्राइमरी सेकेंडरी बना देते हैं। इस ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल कर रहे हैं हम वन फोर्टी वॉट का बल्ब जलाने के लिए। तो ऑफकोर्स बल्ब कहाँ होगा? सेकेंडरी पे। जो डिवाइस होता है वो सेकेंडरी पे होता है, तो सेकेंडरी पे बल्ब है और ये वन फोर्टी वॉट का है। From two forty volt AC main, AC main का मतलब होता है प्राइमरी, तो प्राइमरी का वोल्टेज टू फोर्टी है, तो यहां टू फोर्टी वोल्ट है। The current in main cable, main cable मतलब प्राइमरी केबल, प्राइमरी केबल में करंट है पॉइंट सेवन एम्पियर, तो करंट ऑफ प्राइमरी भी पता है हमें पॉइंट सेवन एम्पियर। तो प्राइमरी का वोल्टेज पता है, प्राइमरी का करंट पता है, प्राइमरी का पावर मिल जाएगा। Power of primary is current of primary into voltage of primary, point seven into two forty, seven into twenty four, 168 वॉट. और सेकेंडरी पे कितना पावर कंज्यूम कर रहे हैं हम? 140 watt. Power of secondary 140 watt. Efficiency पूछी है, power of secondary upon power of primary. तो एफिशिएंसी है 140 अपॉन 168। 7 से कट करोगे तो 20 अपॉन सेवन टू द फोर्टीन, ट्वेंटी फोर। तो फोर फाइव ज़ा फोर सिक्स ज़ा। एफिशिएंसी है फाइव बाई सिक्स, लगभग लगभग 83.3% के आसपास एफिशिएंसी है। इसका परसेंटेज निकालो, इंटू हंड्रेड करोगे तो लगभग 83 के आसपास आएगा। So these were the questions on transformer. Transformer के क्वेश्चंस बहुत डिफिकल्ट नहीं होते हैं।